हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप अपने परिवार के साथ खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष में दीपावली के बाद आने वाली एकादशी को देवोत्थान, देवउठनी या प्रबोधनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। प्राचीन मान्यताओं के अनुसार आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की देवशयनी एकादशी को देवशयन कहा जाता है और ऐसा माना जाता है कि कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन ही शयन के बाद श्रीहरि जागते हैं, इसलिए इसे देवोत्थान एकादशी कहते हैं, देवउठनी एकादशी कहते हैं। आज हम जानेंगे साल 2020 के देवउठनी एकादशी व्रत की सही तिथि, पूजा का शुभ मुहूर्त, इसकी पूजा विधि और व्रत के कुछ खास नियम। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं और पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब कर दिया है, यानी कि अपना प्यार इस चैनल को दिया है, उनका दिल से आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, इसी तरह इस चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, ये आपका अपना चैनल है और इस चैनल को ऐसे ही अपना प्यार देते रहिएगा और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि कोई भी जानकारी छूट न जाए। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं देवउठनी एकादशी का शुभ मुहूर्त। साल 2020 में देवउठनी एकादशी का व्रत 25 नवंबर बुधवार के दिन रखा जाएगा। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 25 नवंबर प्रातःकाल दो बज के बयालीस मिनट पर और 26 नवंबर प्रातःकाल पाँच बज के दस मिनट पर एकादशी तिथि समाप्त होगी। देवउठनी एकादशी व्रत के पारण का शुभ मुहूर्त होगा दोपहर एक बज के बारह मिनट से शाम के तीन बज के अठारह मिनट तक। ये था देवउठनी एकादशी का शुभ मुहूर्त। अब जानते हैं देवउठनी एकादशी व्रत की पूजा विधि। दोस्तों, माना जाता है कि देवउठनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु क्षीर सागर में चार माह के शयन के बाद उठते हैं। इस दिन भगवान विष्णु जी का पूजन कर उनसे जागने का आवाहन किया जाता है। इस दिन प्रातःकाल उठकर घर के साफ सफाई के बाद स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान विष्णु जी का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प लेना चाहिए।
और आंगन में भगवान विष्णु जी के श्री चरणों की आकृति बनाएं। एक ओखली को गेरू से रंग कर सभी पूजन सामग्री, फल, मिठाई, बेर, सिंघाड़े, ऋतुफल और गन्ना उस स्थान पर ढककर रख दें। Devuthani Ekadashi के दिन रात्रि के समय पूजा स्थल के साथ ही घर के बाहर भी दिए जलाने का विधान है और भगवान को जगाने के लिए शंख, घंटा, घड़ियाल ये चीज़ें बजानी चाहिए। ऐसा करना शुभ होता है। अब जानते हैं कि इस दिन तुलसी विवाह भी होता है, तो मान्यताओं के अनुसार देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी विवाह करने का भी विधान है। इसी एकादशी के दिन तुलसी के पौधे और शालिग्राम का विवाह बड़े ही धूमधाम से किया जाता है। शास्त्रों में तुलसी को विष्णु प्रिया कहा गया है। स्वर्ग में भगवान विष्णु के साथ महत्व लक्ष्मी जी का है और वही महत्व धरती पर तुलसी जी को प्राप्त है। ऐसा कहा गया है कि जब देव जागते हैं तो सबसे पहले जो प्रार्थना होती है वो तुलसी की ही सुनते हैं। इस दिन तुलसी विवाह और पूजन करने का अर्थ तुलसी के माध्यम से भगवान का आवाहन करने से ही है। मतलब भगवान का आवाहन करने से ही ये तुलसी पूजन का अर्थ माना गया है। तुलसी विवाह और भगवान हरि के जागने के बाद से शुभ और मांगलिक कार्यों का आयोजन भी शुरू हो जाता है। अब जानते हैं देवउठनी एकादशी व्रत के नियम। दोस्तों, देवउठनी एकादशी के दिन निर्जल उपवास रखना चाहिए। एकादशी के दिन भगवान विष्णु के साथ साथ अपने इष्ट देव की उपासना भी जरूर करें। इस दिन तामसिक आहार जैसे कि प्याज, लहसुन और बासी भोजन ये नहीं करना चाहिए। अगर आप व्रत रखते हैं तब तो भूल कर भी नहीं करना चाहिए, और जो व्रत नहीं भी रखते हैं तो उन्हें भी तामसिक भोजन और प्याज, लहसुन इन चीज़ों से बचना चाहिए। देवउठनी एकादशी के दिन आपको एक मंत्र का जाप करना चाहिए। मंत्र इस प्रकार है: ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। इस मंत्र का जाप करना चाहिए। एकादशी के दिन आपको गीता पाठ भी करना चाहिए और एकादशी के दिन किसी के साथ दुर्व्यवहार नहीं करना चाहिए, किसी को कटुवचन नहीं कहने चाहिए और गौ माता की सेवा करनी चाहिए। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी।
अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने में कुछ खर्च नहीं होता है दोस्तों, आपके लाइक से ही हमारा मोटिवेशन अप होता है। तो जानकारी को लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे बढ़ाकर अपनी फैमिली में, अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी और का भी भला हो सके। और अगर आपका कोई प्रश्न है या कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें और अपनों का भी ख्याल रखिएगा। जय माता दी, हर हर महादेव, जय श्री हरि।